दोस्तों नमस्कार, hindikunj में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लोग बात करने चल रहे हैं मातृभाषा के महत्व को समझाते हुए अपने मित्र को पत्र लिखिए। इस तरह के पत्र लेखन आपकी परीक्षाओं में आ सकते हैं कि मातृभाषा के महत्व को अपने मित्र को समझाइए और इस विषय पर एक पत्र अपने मित्र को लिखिए। तो आप यह पत्र लेखन किस प्रकार कर पाएंगे, यहाँ पर नमूने के तौर पर बात की जा रही है। यदि आप hindikunj चैनल में पहली बार आ रहे हैं तो यूट्यूब पर hindikunj चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हिंदी भाषा और साहित्य की उपयोगी जानकारी प्राप्त होती रहे। तो शुरुआत करते हैं पत्र लेखन के बारे में। देखिए, सबसे पहले आप बाएं तरफ लिखिएगा अपना पता और उसके नीचे तारीख, जिस दिनांक को आप पत्र लिख रहे हैं। तो यहाँ पर नमूने के तौर पर लिखा गया 125 नंबर विकास नगर लखनऊ 75, आपका जो भी पता हो लिखिएगा और दिनांक जिस तारीख को आप यहाँ पत्र लिख रहे हैं। इसके नीचे लिखिएगा प्रिय राजेश, जो भी आपके मित्र का नाम हो आप लिख सकते हैं। प्रिय राजेश, तुम्हारा पत्र मिला। अब इसी की शुरुआत कीजिएगा। तुम अपनी कक्षा में प्रथम आए हो, यह जानकर अपार हर्ष हुआ। तुम अमेरिका में शिक्षा प्राप्त कर रहे हो, यह गौरव की बात है। मैं अपनी जन्मभूमि पर मातृभाषा में अपनी शिक्षा पूरी कर रहा हूँ, यह मेरे लिए गर्व की बात है। तुम तो जानते हो कि मातृभाषा का संबंध व्यक्ति के जीवन के प्रथम चरण से ही आरंभ हो जाता है। यह वह भाषा है जो बालक के कंठ से पहले पहल फूटती है। मैं ये नहीं कहता कि हमें दूसरी भाषा का ज्ञान नहीं प्राप्त करना चाहिए, लेकिन अपनी मातृभाषा का पूरा अध्ययन व्यक्ति को पूर्ण बनाता है। अपनी भाषा को गिरी हुई दशा में छोड़कर दूसरी भाषा का ज्ञान प्राप्त करने का प्रयास करना अपनी माँ को लाचार दशा में छोड़कर दूसरे की माँ की सेवा करना के सेवा करने के समान है। दुनिया का हर नागरिक अपनी भाषा पर गर्व करता है। राष्ट्र का स्वर्णिम रूप तभी देखने को मिल पाएगा जब हम अपनी भाषा के विषय में सम्यक रूप से अध्ययन की करेंगे। अपनी भाषा के प्रति जन जन में प्रेम, स्नेह व श्रद्धा का वातावरण हो तो वह दिन समीप ला आएगा जब राष्ट्र की स्थिति उत्थान के धरातल पर विराजमान हो सकेगी। वस्तुतः अपनी भाषा की महत्ता और उपयोगिता असंदिग्ध है। हमारे रोने, हंसने या भाव व्यक्ति का माध्यम किसी से उधार ली गई भाषा में हो, यह हमारी शोचनीय स्थिति का कारण होगा। दूसरों की भाषा को अंगीकार करना हमारी दास भावना का सूचक है। अपनी भाषा में बोलते हुए गौरव का अनुभव करना उन हृदयों में संभव हो पाता है जिनके पास अपनी आत्मा का महत्व नहीं होता। अपनी भाषा के उत्थान से ही चतुर्दिक उन्नति प्राप्त की जा सकती है। मुझे विश्वास है कि तुम विदेश में रहते हुए भी अपनी भाषा के महत्व को सम, महत्व समझोगे और महत्व देते रहोगे। से सब कुशल है। तुम्हारे पत्रोत्तर की प्रतीक्षा में तुम्हारा मित्र, आपका जो भी नाम लिख सकते हैं, यहाँ पर लिखा गया है रजनीश सिंह। तो देखिए, आप अपनी बात बहुत ही आसानी से लिख सकते हैं। सबसे पहले अपना पता, फिर नीचे तारीख, फिर अपने मित्र का नाम, या बताइएगा कि तुम कहाँ पढ़ रहे हो और मैं अपनी जन्मभूमि पर, मतलब अपने, अपने घर पे, अपने विद्यालय में मैं मातृभाषा में, में अपनी शिक्षा पूरी कर रहा हूँ, तो मैं अमेरिका में पढ़ते हो। और आप अपने मित्र को बताइएगा कि मातृभाषा का संबंध व्यक्ति के जीवन के प्रथम उसके बालकपन से प्रारंभ हो जाता है और दूसरी भाषा का हमें ज्ञान प्राप्त करना चाहिए, लेकिन मातृभाषा का पूरा अध्ययन व्यक्ति को पूर्ण बनाता है। अपनी भाषा को गृह अवस्था में छोड़ देना और दूसरी भाषा को पकड़ना यह इस तरह हुआ जैसे अपनी माँ को लाचार दशा में छोड़ दें और दूसरी की माँ को माँ की सेवा करें।
दुनिया का हर आदमी अपनी मातृभाषा पर गर्व करता है। हमारा देश तभी विकास होगा, हमारे देश का जब हमारी भाषा का विकास होगा। दूसरों की भाषा को अंगीकार करना, दूसरों की भाषा को स्वीकार करना हमारी दास भावना का सूचक है। अपनी भाषा में बोलते हुए भी हम गौरव का अनुभव करते हैं और जब यह गौरव अनुभव हो पाएगा जब हमारे आत्मा का महत्व रहेगा। इसलिए अपने दोस्त को समझाते हुए आप बात लिखेंगे कि तुम विदेश में रहते हुए भी अपनी भाषा जो मातृभाषा है उसका महत्व समझोगे। तो इसके बाद तुम्हारे पत्र उत्तर के प्रतीक्षा में तुम्हारा मित्र रंजीत सिंह। तो आप यह पत्र बहुत ही आसानी से लिख सकते हैं। यदि आपको पत्र लिखित रूप में चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया, जहां पर जाकर मातृभाषा के महत्व को समझाते हुए अपने मित्र को पत्र लिखिए। आप यह पत्र बहुत ही आसानी से लिख सकते हैं। यदि आपको अपने विषय अध्ययन संबंधित और अधिक नोट्स चाहिए तो आप hindikunj डॉट कॉम को विजिट कर वहाँ पे आपके लिए उपयोगी अध्ययन सामग्री उपलब्ध कराई गई है। आशा करता हूँ कि वीडियो आप सभी के लिए उपयोगी सिद्ध होगा। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।